आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, findthevalueofx। हमें यहाँ पर x की वैल्यू फाइंड करनी है। इक्वेशन देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पे न्यूमरेटर में लिखा हुआ है टू का पावर x और अगेन यहाँ पर x का पावर यहाँ टू दिया गया है। अपॉन डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है फोर का पावर x equal to sixteen. तो हमें यहाँ पर इस x की वैल्यू फाइंड करनी है कि x की वैल्यू क्या होगी। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में पावर एंड एक्सपोनेंट के फॉर्मूलेज यहाँ पर यूज होंगे, मैं वो सब आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी। तो चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, अगेन मैं लिख लूँ, लिखा हुआ है टू और इस पर पावर दिया हुआ है x। अब इसी पावर पर एक और पावर दिया हुआ है टू, ठीक है, अपॉन फोर का पावर x equal to sixteen, ठीक है। तो अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। ये हमारा दिया हुआ है टू, इस पर पावर x दिया हुआ है, पावर इस पर अगेन टू दिया हुआ है, अपॉन, अब यहाँ पर देखिए ये जो फोर है यहाँ पर डिनोमिनेटर में आप देख सकते हैं ये फोर, इस फोर को मैं अलग से समझा दूं, ये फोर दिया हुआ है तो इसको पावर में हम टू का पावर टू लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो फोर है इसके, इसके जगह हम क्या लिखेंगे, टू का पावर टू, ठीक है। अच्छा, अब इस फोर पर पावर कितना दिया हुआ है एक्स, तो ये पावर एक्स हमें लगाना है। तो देखिए कैसे लगाएंगे, आप पहले ब्रैकेट लगाइए, फिर ब्रैकेट के बाहर पावर एक्स लगाइए, ठीक है। जस्ट हमने यहाँ पर फोर को टू का पावर टू लिख दिया, ठीक है। अच्छा, इसके बाद इक्वल टू ये क्या दिया हुआ है सिक्सटीन, सिक्सटीन को भी अगर हम पावर में लिखना चाहें तो टू का पावर फोर, टू का पावर फोर किसके बराबर होता है, सिक्सटीन के बराबर। टू को आप चार बार इंटू कीजिए तो क्या आएगा, सिक्सटीन आएगा। तो जस्ट हम यहाँ पर जो सिक्सटीन है इसको हम टू का पावर फोर लिख सकते हैं ना, तो यहाँ पर हमने लिख दिया। अब देखिए आगे क्या करेंगे, मैं पेज को ऊपर कर रही हूँ, ये आया हमारे पास। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमारा टर्म है ना यहाँ पर L, L, left hand side में, ये हमारा एल एच एस पोर्शन है और ये आर एच एस है। तो ये जो लेफ्ट हैंड साइड में जो दिया हुआ है ना, इसको हमको बिल्कुल इसमें सेट करना है। आपने पावर एंड एक्सपोनेंट में पढ़ा होगा कि अगर x का पावर m है और x का पावर n है, यहाँ पर देखिए बेस क्या है, बेस सेम है, यहाँ पर न्यूमरेटर में बेस x है, यहाँ पर बेस सेम है, पावर इसका m है, इसका पावर n दिया है, और अगर डिवाइड में है इस तरीके से तो यहाँ पर क्या होता है कि जो पावर होते हैं आपस में माइनस हो जाते हैं। तो ये वाला इसमें हमको सेट करना है, मतलब ये जो दिख रहा है आपको ना, इसमें आपको ये एल एच एस साइड में जो दिया हुआ है सेट करना है, फिर उसके बाद हम ये फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है। तो देखिए कैसे करेंगे, ये हमारा क्या दिया हुआ है टू, इस पर पावर दिया हुआ एक्स, अगेन इस पर पावर टू दिया हुआ, ठीक है, अपॉन, अब देखिए क्या करेंगे, ये जो दिया हुआ है टू, अच्छा यहाँ पर एक इस वाले में ये जो हमारा डिनोमिनेटर है, ये डिनोमिनेटर में इस पर देखिए एक पावर एंड एक्सपोनेंट का एक और फार्मूला यूज होगा कि अगर x का पावर m है और होल ब्रैकेट लगा के एक और पावर n दिया हुआ है तो इसमें इस ये बराबर हो जाता है x और ये दोनों पावर आपस में इनटू में हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पे क्या है, टू का पावर टू और अगेन टू पर एक और पावर x दिया हुआ है। तो आप अगर आप इसमें कम, इससे कंपेयर करेंगे इस वाले में तो बिल्कुल इसी में लिखा हुआ है, इसी फॉर्मेट में है बिल्कुल। तो यहाँ पर ये जो पावर टू है इसको m, ये m है और ये हमारा n है और यहाँ पर x है तो यहाँ पर x की जगह टू है। तो ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे तो आप यहाँ देखिए ये टू और ये x, ये दोनों क्या पावर है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, ये दोनों पावर इंटू हो जाएंगे। जैसे यहाँ पर m into N हो गया, उसी तरह से ये टू और x आपस में इंटू में हो जाएंगे। ये आपको समझ में आया।
इक्वल टू ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर यूज किया गया है। ये क्या है, टू का पावर फोर, ठीक है। अब मैं पेज को ऊपर करती हूँ, ये आया हमारे पास। अब हम आगे देखिए क्या करेंगे, ये हमारा क्या है, टू का पावर एक्स और अगेन इस पर पावर दिया हुआ है टू, ठीक है, अपॉन, अब यहाँ पर देखिए ये टू है, अच्छा ये टू है इंटू एक्स, तो टू इंटू एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स के बराबर हो जाएगा, ये आपको समझ में आया। इक्वल टू ये क्या दिया हुआ है, टू का पावर फोर, ठीक है। अब यहाँ पर फॉर्मूला वो वाला लगेगा जो मैंने इसके पहले बताया है, पहले स्टेप इसके पीछे जो मैंने आपको क्या बताया था कि x का पावर m है और x का पावर n है, तो यहाँ पर ये दोनों पावर आपस में माइनस हो जाएंगे। कब, जब बेस सेम हो। यहाँ पर बेस x है, नीचे भी बेस सेम है, x है, तो यहाँ पर भी कंपेयर कीजिए आप, देखिए यहाँ पर न्यूमरेटर में बेस हमारा क्या है, यहाँ पर बेस देखिए हमारा टू है, उसी तरीके से अपॉन नीचे डिनोमिनेटर में भी देखिए बेस टू है, तो देखिए बेस दोनों में सेम है ना, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, तो यहाँ पर भी बेस सेम है, तो पावर जो होते हैं ना इनके, इन पे जो पावर लगे होते हैं वो माइनस हो जाते हैं। इसका मतलब ये है कि ये ये टू है बेस और इस पर पावर क्या दिया हुआ है हमारा, इस पर पावर हमारा दिया हुआ एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर बेस टू है, इसका पावर क्या दिया है टू एक्स, तो यानी कि ये, ये इसी फॉर्मेट में है बिल्कुल। तो यहाँ पर हम पावर को माइनस करके लिखेंगे, जैसे यहाँ इस तरीके से लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, देखिए बेस दोनों में सेम है तो पहले लिखिए टू, उसके बाद क्या है m minus N, तो यहाँ m हमारा क्या है, m हमारा है एक्स स्क्वायर, इसको ये m है हमारा और ये हमारा क्या है n है, तो m mi-, m minus N, तो m हमारा क्या है एक्स स्क्वायर माइनस n हमारा क्या है टू एक्स। ये आपको समझ में आया। ये हमारा एल एच एस जो है ना, इसमें ये वाला फॉर्मूला लगा है, इस फॉर्मूले के हिसाब से ये हमारा हो जाएगा इक्वल टू ये क्या है टू का पावर फोर। ये आपको समझ में आया, ठीक है। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ये आया हमारे पास। अब यहाँ पर पावर एक्सपोनेंट का एक और फार्मूला लगेगा कि अगर x का पावर m है इक्वल टू x का पावर n है, यहाँ पर आपको क्या समझ में आ रहा है कि इक्वल टू के दोनों साइड आपको बेस जो है सेम दिख रहा होगा। देखिए बेस यहाँ पर भी x है, यहाँ पर भी बेस x same है। इस केस में m जो होता है वो n के बराबर हो जाता है। तो यहाँ पर भी यही फॉर्मूला लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ इक्वल टू है, इक्वल टू के दोनों साइड बेस देखिए क्या है टू है, यहाँ पर भी बेस टू है, बेस दो इक्वल टू इक्वल के दोनों side L H S R H S में बेस सेम है। तो इस केस में ये जो पावर है ना, जैसे यहाँ ये पावर और ये पावर आपस में इक्वल हो गए, उसी तरीके से ये x square minus two x ये पावर है और ये भी पावर है, ये आपस में इक्वल हो जाएंगे, यानी कि x square minus two x equal to क्या हो जाएगा फोर के बराबर। ये आपको समझ में आया, ठीक है। ये बराबर हो गया हमारा। कैसे, ये वाला फॉर्मूला हमारा यहाँ यूज होगा जो मैंने यहाँ पर अभी ये बताया है, ये फॉर्मूला यहाँ पर लगा है पावर एंड एक्सपोनेंट का, ठीक है। तो इस हिसाब से पावर इक्वल हो गया। अब देखिए हमारा ये सिंपल हो गया, तो ये हमारा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रहा है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ये क्या है एक्स स्क्वायर, ये क्या है माइनस, ये क्या है टू एक्स है। अच्छा इस, इसका साइन क्या है प्लस है, इसको हम एल एच एस साइड में लेके आएंगे तो ये माइनस फोर हो जाएगा, हो जाएगा ना, इक्वल टू ये, अब ये इधर आ गया तो यहाँ क्या बचेगा जीरो।
तो ये हमारा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनना है। ये क्या बनना है हमारा, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनना है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर x की हाईएस्ट पावर क्या है, देखिए टू है। यहाँ पर x इसकी पावर क्या है, वन मानी जाएगी। तो यहाँ पर हाईएस्ट, इस इक्वेशन में हाईएस्ट पावर क्या है, टू है। तो ये डिग्री टू है, इसको डिग्री टू बोला जाएगा। तो डिग्री टू वाले जो भी इक्वेशन होते हैं वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होते हैं। तो ये हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। अब हम यहाँ पर क्लास टेंथ की math यूज करेंगे। यहाँ पर हम क्या करते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारे पास होता है तो हम एक्स की वैल्यूज फाइंड करते हैं। तो हमें यहाँ पर x की ही वैल्यूज फाइंड करनी है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में x की वैल्यूज फाइंड करने के तीन तरीके होते हैं। पहला होता है फैक्टराइजेशन मेथड, दूसरा होता है कंप्लीटिंग the square method, और तीसरा आपका जो होता है वो होता है क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड। तो यहाँ पे मैं क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड की हेल्प से x की वैल्यू निकालूंगी और ये मेथड बहुत ही बहुत ही ईजी मेथड होता है। इस मेथड में क्या करना होता है मैं आपको बता दूं कि अगर मान लीजिए आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्मेट क्या होता है, a x square plus b x plus c equal to zero. ये होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्मेट। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड के हेल्प से x की वैल्यू जो निकालने का तरीका होता है वो होता है x equal to minus b plus minus b square minus four a c upon two a. ये है, बस ये डायरेक्ट मेथड है x की वैल्यू निकालने का, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए ये ए, बी और ये सी क्या है, तो यहाँ कैसे हम पता करेंगे, इसमें ये जो हमारा मेन जो क्वेश्चन में आई है, जो इक्वेशन आई है ये वाली लिखिए, x square minus two x minus four equal to zero, ये लिख लीजिए। अच्छा यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर इसके साथ क्या नंबर इंटू है, जैसे यहाँ पर एक्स के साथ क्या नंबर इंटू है टू, उसी तरह से एक्स स्क्वायर के साथ यहाँ पे इंटू क्या है वन, वन जो है सबके साथ इंटू रहता है, तो यहाँ जस्ट मैंने वन लिख दिया, ठीक है। तो अब इसके नीचे आप ये जो हमारा ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्मेट है ना वो इसके नीचे लिखिए, बिल्कुल एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर आना चाहिए, plus b x plus c, ठीक है ना, ये हो गया। अब यहाँ कंपेयर कीजिए तो आपको ए की वैल्यू वन मिलेगी, बी की वैल्यू देखिए, बी की वैल्यू साइन के साथ लेंगे तो बी की वैल्यू आई माइनस टू और सी की वैल्यू क्या है, डायरेक्ट यहाँ से देखिए माइनस फोर, ये आ गया। तो अगर आप डायरेक्ट भी निकालना चाहते हैं एबीसी की तो निकल जाएगी वैल्यू। देखिए कैसे, हमारा जो ये इक्वेशन ये है ना, क्या है, x square minus two x minus four ये है ना, तो देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ क्या नंबर इंटू है वन, तो ये वन जो हो गया ये ए की वैल्यू हो गई, ठीक है। बी की वैल्यू क्या होगी, इस एक्स के साथ क्या नंबर इंटू है माइनस टू, साइन के साथ लेना तो बी की वैल्यू हो गई माइनस टू, और बचा सी, तो सी की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस फोर। तो डायरेक्ट ऐसे भी ए बी सी की वैल्यू आप निकाल लीजिए, अदरवाइज जो इक्वेशन हमारी आई है उसके नीचे ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्मेट लिखिए, फिर कंपेयर करके ए बी सी की वैल्यू लेके आ जाइए। तो हमें ए बी सी की वैल्यू मिल गई, तो जस्ट अब हम इसमें रख देते हैं, यहाँ पे देखिए बी है, ए सी लिखा हुआ है, बस यहाँ पे वैल्यू रख देंगे तो हमें यहाँ पर एक्स की वैल्यू जो है क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड के हेल्प से मिल जाएगा। तो मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर देखिए ए बी सी का ये वैल्यू आ गया है, तो जस्ट आपको यहाँ पर इसमें रखना है। तो मैं दूसरे कलर से समझाऊँ, एक्स इक्वल टू ये क्या है, माइनस बी, तो देखिए माइनस तो फॉर्मूले में माइनस लगी, फिर क्या है बी, तो बी की वैल्यू कितनी है माइनस टू, तो बी की वैल्यू माइनस टू है तो ब्रैकेट के अंदर लिखिए, फिर क्या है प्लस माइनस अंडर रूट, ये क्या है बी स्क्वायर, तो बी की वैल्यू क्या है माइनस टू, अब इस पर स्क्वायर है तो ये हो गया बी स्क्वायर, फिर क्या है माइनस फोर ए सी, तो ए की वैल्यू क्या है वन, सी की वैल्यू क्या है माइनस फोर, ये लिख दिया, अपॉन क्या है टू ए, तो टू और ए की वैल्यू क्या है वन, ये आया। बस इसको सॉल्व कीजिए तो यहाँ पर हमें x की दो वैल्यूज मिलेंगी, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन डिग्री टू का रहता है ना, तो हमेशा x की दो ही वैल्यूज मिलेंगी। तो अब इसको सॉल्व करिए तो देखिए माइनस माइनस प्लस तो टू आ गया, फिर क्या है प्लस माइनस अंडर रूट, इसको सॉल्व कीजिए तो माइनस टू का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस और टू को दो बार इंटू करेंगे टू टू जा फोर, ठीक है। अच्छा ये माइनस है और ये माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, ये देखिए क्या माइनस, ये माइनस है ये माइनस है, माइनस माइनस प्लस, इसको इंटू कीजिए फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है, अपॉन नीचे क्या है टू वन जा टू। ये आपको समझ में आया। अब मैं पेज ऊपर करती हूँ, ये आया, ठीक है। अच्छा अब देखिए इसको क्या करेंगे, x equal to ये हो जाएगा टू प्लस माइनस फोर और सिक्सटीन ऐड करिए तो ट्वेंटी आएगा अपॉन टू, ठीक है, इक्वल टू ये हो जाएगा टू प्लस माइनस ट्वेंटी का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालिए तो five into two into two ये होता है अपॉन टू, ठीक है। पेज मैं ऊपर करती हूँ, ये आया हमारे पास, तो ये हो जाएगा x equal to ये क्या है टू प्लस माइनस, अब देखिए यहाँ पर रूट के अंदर ये टू का पेयर बन रहा है तो यहाँ से टू बाहर आ जाएगा, फाइव जो है सिंगल है तो ये रूट के अंदर रहेगा अपॉन टू, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे देखिए ये क्या है टू है ना, तो इसके साथ हम वन इंटू कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। अब यहाँ पे देखिए ये प्लस माइनस है, इधर और इधर क्या कॉमन दिख रहा है, अच्छा इनके बीच में इंटू का साइन, ठीक है, तो ये प्लस माइनस के दोनों साइड आपको क्या कॉमन दिख रहा है, टू यहाँ भी है टू यहाँ भी है, तो टू बाहर निकाल दीजिए कॉमन, तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा हमारा ये वन, फिर प्लस माइनस ये टू तो बाहर चला गया तो क्या बच रहा है रूट फाइव अपॉन टू, ठीक है। अच्छा ये टू है और ये ब्रैकेट इसके अंदर है, इंटू का साइन, इनके बीच इंटू का साइन है, तो ये टू और ये टू कैंसिल, तो एक्स की वैल्यू क्या आई one plus minus root five. और मैंने बता दिया कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन था हमारा, तो यहाँ पे x की दो वैल्यूज आएंगी। तो देखिए ये प्लस माइनस जो आया है ना, तो यहाँ से x की दो वैल्यूज निकलेंगी। एक बार आप इन इसको प्लस में लिखिए और दूसरा माइनस में। तो प्लस में कैसे लिखेंगे, ये वन लिखिए और ये जो नंबर है, जो सेम नंबर है वो पहले लिख लीजिए, उसके बाद यहाँ प्लस का साइन लगाइए। तो एक ये वैल्यू हो गई, दूसरी एक्स की वैल्यू क्या होगी, यही नंबर आप लिखिए वन और रूट फाइव। अब यहाँ पर माइनस साइन लगा दीजिए, क्योंकि देखिए यहाँ पे प्लस माइनस है ना, तो एक बार इन दोनों नंबर को प्लस में प्लस के साथ लिखेंगे और फिर इन्हीं दोनों नंबर को माइनस के साथ लिखेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर x की हमें दो वैल्यूज मिल गई है और यही इसका आंसर है। तो हमारा x का यहाँ पर ये दो वैल्यूज आ गया है। अब हम चेक करके भी आपको दिखा देते हैं कि ये जो x की वैल्यूज आई है सही आई है कि नहीं। तो हमारा यहाँ पर मेन क्वेश्चन ये है हमारा, इसमें हम क्या करेंगे, ये जो एल एच एस वाला है ये एल एच एस इसको लेकर चलेंगे, ठीक है, और इसको सॉल्व करके यहाँ पर x की वैल्यू रखकर देखेंगे कि आर एच एस यानी 16 के बराबर आया कि नहीं, ठीक है। तो एल एच एस हमारा क्या है 2 और इस पर पावर x दिया है, अगेन इस पर पावर x 2 दिया हुआ, ठीक है, अपॉन 4 और इस पर पावर दिया है x, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर दो केस लेके चलेंगे, पहला हम x की वैल्यू ये लेके चलेंगे, दूसरे केस में ये वैल्यू लेकर चलेंगे। तो पहले हम x की वैल्यू क्या लेके चलेंगे, for x equal to one plus root five, पहले हम ये वैल्यू रख के देखते हैं x की, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एल एच एस हमने लिख दिया, अब लिखिए 2, अब यहाँ पे क्या है x, 2 पर पावर क्या दिया हुआ x, तो x की वैल्यू क्या है वन प्लस रूट फाइव, ये है, ये x की वैल्यू होगी। अब x पर पावर क्या दिया हुआ 2, तो यहाँ 2 लगाइए, ठीक है, अपॉन फिर क्या है नीचे डिनोमिनेटर है 4 और यहाँ पर इस पर पावर दिया है x और x की वैल्यू कितनी है वन प्लस रूट फाइव, तो इसको आप ब्रैकेट के अंदर लिखिएगा, ठीक है। मैं पेज ऊपर करती हूँ, ठीक है, ये आया हमारे पास। तो अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा इक्वल टू 2 और ये क्या है, इस 2 पर पावर क्या दिया हुआ है हमारा वन प्लस रूट फाइव का होल स्क्वायर। इसको अलग से समझ लीजिए क्या दिया है वन प्लस रूट फाइव का होल स्क्वायर। तो 1 को ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, तो ये बिल्कुल आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्मेट में है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, A square plus two A B plus B square, ये होता है, ठीक है। तो जस्ट यहाँ पर ए और बी, ए हमारा क्या वन है, बी हमारा क्या है रूट फाइव है, तो जस्ट यहाँ पर ए और बी की वैल्यू रख दीजिए तो इसका फॉर्मूला बन जाएगा। ये ए, ए स्क्वायर लिखा है तो ए का ए क्या है 1, तो 1 का स्क्वायर प्लस ये क्या है टू ए बी, तो टू इंटू ए हमारा क्या है 1, बी हमारा क्या है रूट फाइव प्लस ये क्या है बी स्क्वायर, तो बी हमारा क्या है रूट फाइव, देखिए बी, बी के ऊपर क्या लिखा है रूट फाइव, तो रूट फाइव का होल स्क्वायर, ठीक है। तो 1 स्क्वायर का 1 हो जाएगा प्लस इसको इंटू करेंगे तो टू वन जा टू, टू रूट फाइव हो जाएगा प्लस रूट फाइव का स्क्वायर, तो रूट फाइव को दो बार इंटू करेंगे तो root five into root five five के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से ये 1 और ये 5 क्या हो जाएगा one plus five six plus और ये क्या है टू रूट फाइव, ये आपको समझ में आया। तो यहाँ पर देखिए वन प्लस रूट फाइव का होल स्क्वायर, यहाँ पे हमने फॉर्मूला लगाया, इसको सॉल्व किया तो क्या आया हमारा six plus two root five. तो ये तो टू के ऊपर, टू पे पावर, टू में पावर में लगा हुआ है टू पर ना, तो इसको सॉल्व करने पर कितना है six plus two root five, तो इसको ये पावर में लगा हुआ है तो इसको इस तरीके से आप लिखेंगे six plus two root five, मतलब इसको सॉल्व किया तो हमारा ये आया, ठीक है। इसको ऐसे ब्रैकेट में लिखिए, ठीक है, अपॉन अब देखिए ये फोर है हमारा, फोर को हम अगर ये, ये सिर्फ फोर पर ध्यान दीजिए, फोर को अगर हम पावर में लिखना चाहें तो टू का पावर टू लिख सकते हैं ना, ये जस्ट इस फोर की जगह लिखा है, ठीक है। अब क्योंकि फोर की जगह हमने ये लिखा, अब फोर पर पावर कितना लगा वन प्लस रूट फाइव, तो ये पावर भी लगाना है तो कैसे लगाएंगे, ये ब्रैकेट ऐसे लगाइए, फिर इसके ऊपर पावर में क्या लिखेंगे वन प्लस रूट फाइव, ठीक है। अब मैं पेज ऊपर करती हूँ, ये आया हमारे पास, तो अब देखिए इसको सॉल्व कीजिए, ये आया इक्वल टू ये है टू और इस पर पावर क्या दिया हुआ है, मैं दूसरे रंग से लिखूं इसको six plus two root five, ये आपको समझ में आया अपॉन। अब देखिए यहाँ पर ये, ये वन प्लस रूट फाइव है नहीं, पावर है ना, इसको ऐसे ब्रैकेट में लिखिए। अब यहाँ पे पावर एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज होगा कि अगर एक्स का पावर एम है और अगेन इस पर पावर एन दिया हुआ है तो यहाँ पे ये हो जाएगा इक्वल टू एक्स और ये दोनों पावर एम और एन इंटू हो जाएंगे। तो कंपेयर कीजिए यहाँ पर ये एक्स की जगह हमारा क्या है, एक्स की जगह हमारा ये टू है, ठीक है, और x के ऊपर पावर m है ना, तो m हमारा यहाँ पर ये टू है जो पावर में दिया, n हमारा क्या है, n हमारा ये वन प्लस रूट फाइव है, तो ये टू हमारा m है और ये हमारा क्या है, n है। तो यहाँ पर ये दोनों पावर है तो ये इंटू हो जाएंगे, तो पहले पावर बेस टू लिखिए, अब ये दोनों पावर इंटू हो जाएंगे, यानी कि टू इंटू और ये क्या है वन प्लस रूट फाइव। तो यहाँ पर देखिए वन प्लस रूट फाइव को ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे, ठीक है। तो अब ये देखिए क्या होगा, इक्वल टू टू और यहाँ पर ये क्या दिया हुआ है ब्रैकेट में six plus two root five, ये पावर है, ठीक है, अपॉन टू। अब यहाँ पे देखिए इसको, इसको इंटू कीजिए तो टू, ये one plus root five bracket है, ब्रैकेट खोलेंगे तो टू को वन से इंटू करेंगे तो टू वन जा टू प्लस फिर टू को रूट फाइव से भी इंटू करेंगे तो टू रूट फाइव हो जाएगा। तो इसको ऐसे ब्रैकेट के अंदर लिखिएगा, ठीक है। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, यहाँ पर ये देखिए क्या होगा, पेज मैंने ऊपर किया तो अब यहाँ पर पावर एक्सपोनेंट का एक और फार्मूला यूज होगा कि अगर x का पावर m है और m upon करके x का पावर n है तो यहाँ पर ये दोनों पावर माइनस में हो जाएंगे। तो यहाँ पर बेस सेम है, देखिए यहाँ पर न्यूमरेटर में भी बेस सेम है, यहाँ डिनोमिनेटर में भी बेस सेम है। तो कंपेयर करेंगे तो आप देख सकते हैं न्यूमरेटर में बेस हमारा टू है, उसी तरह से डिनोमिनेटर में बेस टू है, बेस सेम है, अपॉन में है, तो ये पावर आपस में देखिए कैसे ये है ना माइनस में है। तो पहले बेस हम क्या लिखेंगे टू, फिर ये हमारा m है, ये हमारा m है और ये हमारा n है, तो m माइनस एन यहाँ लिखा है ना, तो m हमारा क्या है six plus two root five, तो ब्रैकेट में लिखिए, फिर माइनस एन हमारा क्या है, इसको भी ब्रैकेट के अंदर इस तरीके से लिखिए। आया समझ में, इक्वल टू टू। अब देखिए ये सॉल्व कीजिए पूरा, ये जो दिया हुआ है पावर में ये पूरा, तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा six plus two root five, अब माइनस है, माइनस लगाएंगे ब्रैकेट खोलेंगे, माइनस के बाद ये ब्रैकेट में है, ब्रैकेट खोलेंगे तो टू और ये माइनस प्लस ये साइन चेंज हो जाएगा माइनस टू रूट फाइव, ठीक है। अच्छा ये प्लस टू रूट फाइव है, ये माइनस टू रूट फाइव है, कैंसिल, ठीक है। अब मैं पेज ऊपर करती हूँ, यह आया इक्वल टू टू। अब देखिए क्या बच रहा है, सिक्स बच रहा है और माइनस टू, तो सिक्स में से टू माइनस करिए तो क्या आएगा, फोर आएगा, और टू का पावर फोर यानी कि टू को चार बार लिखिए तो इंटू करेंगे टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन। तो यही आरएचएस है। हमारा क्वेश्चन क्या था, टू और एक्स, टू पर पावर क्या दिया था एक्स स्क्वायर अपॉन फोर का पावर एक्स इक्वल टू सिक्सटीन। यही हमारा मेन क्वेश्चन था जिसमें हम एल एच एस ये लेकर चले थे और यहाँ पर एक्स की वैल्यू रखे थे, तो सॉल्व किया तो देखिए सिक्सटीन आया, यानी कि ये जो आर एच एस इसके बराबर आ गया, तो यहाँ पर हमारा एल एच एस और आर एच एस बराबर हो गया, यानी कि हमारा प्रूफ भी हो गया और चेक भी हो गया कि जो हमारा एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू हमने क्या रखा था x equal to one plus root five, ये एक्स की वैल्यू हमारी सही आई है, हमने चेक करके देखा एल एच एस में रखा तो सिक्सटीन के बराबर आ भी गया, ठीक है। अब एक्स की दूसरी वैल्यू क्या है वन माइनस रूट फाइव, तो ये सेकंड केस है, इस, इसको, इस वैल्यू को आप यहाँ चेक करके देखिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका, अ, जो है चेक हुआ सही आया है कि नहीं, एल एच एस और आर एच एस। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे समझ में आ गया होगा।